अगर आप भोचपरी की ताजा खबरों को देखना चाहते हो तुरंत ही हमारी चैनल को सस्क्राइब करें ये लाव रण का सस्क्राइब बटन दबाया और बैल आइकन को दबाया जिससे नई वीडियो की जानकारिया आप तक पहुच जाएगी जान लीजे सस्क्राइब का ना देश मिश्रा देप सिंग ने सभी ने बहुत बहतरीन काम किया है दोस्तों इस फिल्म के खासियत की तरफ आए तो इस फिल्म को खेसारी लल यादब ने बहुत ही बहतर तरीके से बनाया है इस फिल्म में खेसारी लल यादब ने बीटियो की कहानी के उपर फोकस किया है ब बहुत ही ultimate है, दोस्तों इस film का direction दिया है, प्राग पार्टी नेवाई इस film के producer है रदनागर कुमार, दोस्तों इस film को आज बिहार जारकन के साइद मुंबई में भी रिलीस किया गया है, और इस film को अपार सफलता आज मिल रही है, और दोस्तों सबसे बड़ी बात ही कि इस film क मल्टी प्लेक्सों में रिलीस किया गया है, अब हम बात करते हैं इस film के box office production के बारे में, दोस्तों फर्स डे box office collection कितना होगा, इस बात की official announcement अभी तक नहीं हुई है, लेकिन इतना जरूर है, ये film आई-फाई है, महंगी है, और इसे दर्शों काफी ज़्यादा पसंद करने इसलिए ऐसा लगता है, इस film का पहले तिन का collection लगबग 30 से 35 लाक रुपे हो सकता है, जी हाँ, 30 से 35 लाक की film पहले तिन कमा सकती, इतना expect किया जा रहा है, अलग इस बात की official कोई announcement नहीं हुई है, लेकिन ऐसा हम expect कर रहे हैं कि पहले दिन की कमाई लगबग 30 से 35 लाक रुप आकि बहतरीन परिवारिक film बना कर लोगों के सामने represent करें और इस film में काजल राखवानी ने बहुत बहुत बहतरीन काम किया, इस film के सभी टीम ने बहुत ही ultimate काम किया है, इस film के डिरेक्शन में प्राट पाटिल ने बहुत काम्याभी हासिल की है, दोस्तों आपके हिसाब से झाल झाल